Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number seven. By what number should each of the following numbers be multiplied to get a perfect square in each case? Also find the number whose square is the new number. करना क्या है कि हमें पहले ये पता करना है कि इस नंबर में क्या मल्टीप्लाई करें, किस नंबर से मल्टीप्लाई करें कि ये नंबर perfect square हो जाए, ठीक है। और जब इसको मल्टीप्लाई करने के बाद जो न्यू नंबर मिलेगी, हमें ये भी पता करना है कि जो न्यू नंबर मिला है वह किस नंबर का स्क्वायर है। आल्सो फाइंड द, यहाँ बोला है ना, also find the number whose square is the new number, मतलब न्यू नंबर जो है किस नंबर का स्क्वायर है ये भी फाइंड करना है। अभी हम यहाँ सॉल्व करेंगे तो क्लियर हो जाएगा। तो सॉल्व करते हैं वन बाई वन, ठीक है। इसमें आपके सेवन क्वेश्चन दिए हुए हैं, सेवन पार्ट्स। तो पहला पार्ट करते हैं यहाँ पर फर्स्ट। तो पहले करेंगे हम यहाँ पे फैक्टराइजेशन, जो भी दिया हुआ है एट एट टू जीरो। तो इसका फैक्टराइजेशन हम सिंपल करने के लिए क्या करेंगे, देखेंगे कि, कि कौन से बड़े से बड़े नंबर से हम डिवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ से आप देख पा रहे होंगे कि एट से तो नहीं कर सकते, लेकिन हम फोर से कर सकते हैं डिवाइड। पहले पहले फोर से कर लीजिए, फोर टू जा एट, फोर टू जा एट, और अब यहाँ कट गया पूरी तरह से, तो ट्वेंटी में ले जाएंगे, क्योंकि टू में नहीं जा पाएगा तो ट्वेंटी में ले जाएंगे, तो फोर जीरो बढ़ाना पड़ेगा और फोर फाइव जा ट्वेंटी। अब यहाँ ले जाएंगे फाइव से, क्योंकि यहाँ यूनिट प्लेस पर क्या आ गया, फाइव आ गया, तो फाइव फोर जा ट्वेंटी, कितना बचा, टू बचा ट्वेंटी हो गया, फाइव फोर जा ट्वेंटी एंड फाइव वन जा फाइव, फोर फोर वन आ गया। अब यहाँ पे फोर फोर वन आ गया, तो इसमें करेंगे फिर से, तो नाइन से करेंगे। तो नाइन से क्यों करेंगे, क्योंकि देखिए ऐड करने पर आ रहा है ऐसा नंबर जो नाइन से डिवाइड हो जाएगा, फोर फोर एट और one nine, four four eight और वन नाइन, नाइन जो है नाइन से डिवाइड हो जाएगा, बिल्कुल नाइन से कटा, कटा देंगे यहाँ पर। तो नाइन फोर जो थर्टी सिक्स, नाइन फोर जो थर्टी सिक्स, कितना बचा, एट बचा, एट्टी वन हो गया, नाइन नाइन जो एट्टी वन। तो यहाँ पर कटाएंगे तो यहाँ सेवन से ले चलेगा, सेवन सेवन जा सेवेंटी यहाँ हो जाएगा और वन है, मतलब यहाँ पर फैक्टराइज हो चुका है। तो हम लिख देंगे यहाँ पर सो हमें मिल गया eight eight two zero equal to मिल गया हमें, और इसको फैक्टराइज करके लिख देंगे, ठीक है, प्राइम फैक्टर के फॉर्म में लिख देंगे। तो फोर को लिख देंगे टू इंटू टू इंटू, अब लिख देंगे फाइव को, आ, पहले नाइन को लिखते हैं, नाइन को, नाइन को लिखेंगे थ्री इंटू थ्री, और यहाँ पे अब बचा फाइव, फाइव बचा है यहाँ पे, तो फाइव लिख देंगे इंटू सेवन को लिख देंगे seven into seven, seven into seven. अब यहाँ पर देखिए पेयर बनाइए, तो यहाँ देखिए पेयर बन गया, इसका इसका बन गया और यहाँ बन गया, लेकिन फाइव का पेयर नहीं बना है। तो यही फाइव बता रहा है कि इस नंबर में फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब जाकर के ये जो नंबर है वो perfect square होगा, अभी perfect square नहीं है। तो इट इम्प्लाइज हमें फाइव पहला आंसर मिला हुआ है, ठीक है। It implies eight eight two zero must be multiplied by multiplied by five to make it to make perfect square, ठीक है, तो यहाँ पर समझेंगे, यहाँ पर फाइव से यदि मल्टीप्लाई करेंगे दोनों साइड्स में तो क्या मिलेगा, इस इक्वेशन वन में यदि फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं दोनों साइड्स में क्या मिलता है, तो यहाँ मिलेगा इट इम्प्लाइज क्या मिल जाएगा eight eight two zero into five, इधर फाइव से मल्टीप्लाई कर लेंगे और इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा two into two into three into three into, यहाँ फाइव का पेयर बना दीजिए, मीन्स फाइव इंटू हो जाएगा फाइव इंटू ये सेवन इंटू सेवन। देखिए हमने क्या किया, दोनों साइड में मल्टीप्लाई कर लिया फाइव से, तो अब यहाँ पर हमें मिल जाएगा, देखिए हमें जो निकालना है वो तो निकालना है कि ये जो नंबर नया बनेगा वो किसका perfect square होगा, वैसे भी फिर भी हम यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो फाइव जीरो जीरो, फाइव टू जा टेन, टेन का zero, one carry over, five eight जा फोर्टी, फोर्टी एंड वन, फोर्टी वन का one, four carry over and five eight जा फोर्टी, फोर्टी फोर हो जाएगा ये। तो फोर, यहाँ पे हो जाएगा forty four thousand one hundred equal to, यहाँ पर देखिए कैसे करेंगे, दो का पेयर बन रहा है, तीन का पेयर बन रहा है, फाइव का पेयर बन गया, सेवन बन गया, मतलब कि सबका एक एक पेयर ले लीजिए, two into three into five into seven, इसका होल स्क्वायर हम लिख सकते हैं, है कि नहीं, क्योंकि इसका पेयर बन रहा है तो स्क्वायर कर सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लेंगे, अंदर से क्या मिल रहा है, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स फाइव जा थर्टी एंड थर्टी सेवन जा कितना होता है, सेवन थ्री जा twenty one, means two hundred ten होता है। तो टू हंड्रेड टेन का स्क्वायर आ गया। मीन्स यहाँ से क्लियरली पता चल गया कि ये जो नंबर है, नया नंबर जो बना हुआ है, new number four forty four thousand one hundred, यह जो है टू हंड्रेड टेन का स्क्वायर है, ठीक है। तो clearly, clearly the new number means four four one zero, यही है द न्यू नंबर, ठीक है ना, द न्यू नंबर, ये जो न्यू नंबर है is square of, is square of किसका, टू हंड्रेड टेन का, टू हंड्रेड टेन का स्क्वायर है। तो ये पहला आंसर, ये आप, ये मतलब ये आपका एक आंसर है, और दूसरा एक आंसर है यहाँ पर जो फाइव है यहाँ पर, ठीक है, ये फाइव जो है ये आपका पहला आंसर, ये दूसरा आंसर। तो इस तरह से आप आंसर लिखेंगे। चलिए हम सॉल्व करते हैं वन बाई वन सबका, लेकिन इतना लिखेंगे नहीं, थोड़ा शॉर्टकट में यहाँ सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो आप मैनेज कर लीजिएगा। चलिए इसको हम इरेज कर लेते हैं। ओके, अब यहाँ सॉल्व करते हैं सेकेंड। तो ये आपका दिया हुआ है, अ, थ्री सिक्स सेवन फाइव, तो पहले फैक्टराइज करते हैं हम फाइव से, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव हो जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो जाएगा और ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ फाइव से फिर से कटेगा, फाइव वन जा फाइव, टू बचेगा ट्वेंटी थ्री एंड फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव। यहाँ पर सेवन से कट सकता है, सेवन टू जा फोर्टीन एंड सेवन जा सेवन, यहाँ पर सेवन चलाएगा, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन एंड थ्री वन जा थ्री। मीन्स हमें यहाँ मिल गया सो थ्री सिक्स सेवन फाइव जो है इसके जो फैक्टर्स हो जाएंगे प्राइम फैक्टर्स वो मिल जाएंगे three into five into five. देखिए थ्री पहले मैंने लिखा है, फिर इसको five into five into seven into seven. अब यहाँ पर देखिए फाइव फाइव का पेयर बन गया, सेवन सेवन का पेयर बन गया, तो ये जहाँ पर थ्री का पेयर नहीं बना हुआ है तो यही थ्री वो नंबर है जिससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसमें, तब जाकर के ये perfect square बनेगा। तो पहला आंसर आपका ये मिल गया थ्री। तो लिख देंगे हैंस, ऐसे करके आप लिख देंगे जो मैंने पहली बार आपको पहले क्वेश्चन बताया था फर्स्ट पार्ट में। अब यहाँ पर मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, it implies, अब यहाँ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा थ्री से, थ्री सिक्स सेवन फाइव, इसको perfect square में बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा थ्री से, मतलब कि इधर भी कर देंगे इधर भी कर देंगे दोनों तरफ। तो यहाँ पर बन जाएगा अब थ्री का पेयर और यहाँ हो जाएगा five into five into seven into seven, correct. अब यहाँ पर हम लिख सकते हैं इस नंबर को इस तरीके से, थ्री इंटू ए, इसका पेयर बना लीजिए, इसका बना लीजिए, इसका बना लीजिए, three into five into seven, इसका हम स्क्वायर ले सकते हैं, है कि नहीं, क्योंकि इसका एक एक लेकर के स्क्वायर कर लेंगे। अब यहाँ पर जो स्क्वायर बनाएंगे वो क्या बनेगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन सेवन जा एक सौ वन हंड्रेड फाइव होगा, और वन हंड्रेड फाइव का क्या होगा, स्क्वायर होगा। मतलब कि ये जो नया नंबर बनेगा वह वन हंड्रेड फाइव का स्क्वायर है। तो हेंस द न्यू नंबर, जो न्यू नंबर फॉर्म होगी, हेंस द न्यू नंबर, हम वो न्यू नंबर निकालना नहीं चाहते क्योंकि न्यू नंबर निकालने को नहीं पूछा है, हमें बस बोला है कि किस नंबर का, find the number whose square is the new number, ठीक है। तो the new number, the new number is the square of, is the square of कितना, वन हंड्रेड फाइव। तो ये हो जाएगा वन हंड्रेड फाइव आप आंसर। ओके, चलिए अब करते हैं third part. Okay now third part, यहां पर है टू सिक्स जीरो फाइव। यहां पर हम करेंगे पहले पहले क्या, फाइव से फैक्टराइजेशन, क्योंकि इसका यूनिट स्पेस क्या है, फाइव है, फाइव वन फाइव टेन हो गया, फाइव टू जा टेन, फाइव वन फाइव। यहाँ पर पता चल रहा है बिल्कुल कि इलेवन से करेंगे, इलेवन इलेवन जा होता है वन ट्वेंटी वन और इलेवन वन जा इलेवन, मतलब कि सो मिल गया हमें six zero five equal to मिल गया five multiplied by eleven multiplied by eleven. यहाँ पर देखिए इलेवन का पेयर बन गया है, फाइव का पेयर नहीं बना। इसका मतलब कि five is the number by which this number must be multiplied so that we get a perfect number, ठीक है, perfect square number. तो मतलब फाइव एक आपका आंसर हो गया, यहीं पर आपको फाइव क्या है, एक आंसर है। उसके बाद आपको क्या करना है कि सिक्स जीरो फाइव में यदि हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तब जाकर के बनेगा perfect square number. तो अब ये न्यू नंबर बन जाएगा, मतलब कि इधर भी फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और ये हो जाएगा इलेवन इंटू इलेवन। अब यहाँ पेयर बन गया, इसको लिख सकते हैं हम फाइव इंटू इलेवन का होल स्क्वायर, मीन्स ये लिख सकते हैं हम फिफ्टी फाइव का होल स्क्वायर। मतलब यहाँ से क्लियरली मिल गया हमें, हेंस ये जो मल्टीप्लाई करने पे मिलेगा वो नया नंबर मिलेगा, और जो नया नंबर है hence the new number, hence the new number is the square of, is the square of fifty five. तो आपको दिख भी रहा है कि फिफ्टी फाइव का क्या है, ये स्क्वायर है, तो बिल्कुल है फिफ्टी फाइव आंसर हो गया। ये एक आंसर हुआ ये फाइव, क्योंकि फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और यहाँ पर फिफ्टी फाइव आंसर है एक, जो कि बता रहा है कि फिफ्टी फाइव का स्क्वायर जो है ये न्यू नंबर है, जो नया नंबर बनेगा यहाँ पर। तो ये हो गया आपका थर्ड पार्ट। अब इसको हम इरेज कर लेते हैं। अब आते हैं फोर्थ पार्ट पे। आपका दिया हुआ है नंबर टू एट एट जीरो। पहले कर लेंगे इसको फैक्टराइज। देखिए ये थोड़ा सा बड़ा नंबर लग रहा है, तो इसको जो है जब फैक्टराइज करेंगे तो एक बड़े नंबर से कटाएंगे। पहले एट से कटा लेते हैं, तो एट, एट फोर जा थर्टी टू हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर होगा तो फोर्टी एट हो जाएगा, और एट सिक्स जा फोर्टी एट हो जाएगा, एट सिक्स जा फोर्टी एट, जीरो हो गया। अब यहाँ पर जो है ये फोर से कट जाएगा, ठीक है। यहाँ मतलब एट से भी कट सकता है, ये एट से कटा लीजिए फिलहाल में, तो एट, एट फोर जा थर्टी, थर्टी टू, फोर्टी हो गया, एट फाइव जा, अब फोर्टी फाइव हो गया। ये फोर्टी फाइव जो है फाइव से कटेगा, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, और यहाँ पे नाइन से कट जाएगा, नाइन वन जा नाइन, मतलब कि यहाँ पे मिल गया हमें टू एट एट जीरो, और इसको लिख सकते हैं, सो इतना इसको लिख सकते हैं क्या, देखिए पहले पहले हम एट का फैक्टराइजेशन लिखेंगे, two into two into two into इस एट का लिखेंगे यहाँ पर, तो मिलेगा two into two into two, फिर यहाँ पे फाइव का है और ये थ्री का है, तो पहले थ्री का लिख लेते हैं, तो थ्री इंटू थ्री, नाइन को लिख लिए और फाइव को लिख लिया ऐसे फाइव। यहाँ पर देखिए पेयर बन रहा है यहाँ पर, यहाँ पर, और ये नंबर बन गया और थ्री का पेयर बन गया, लेकिन फाइव का पेयर नहीं बना है। तो यही वो फाइव नंबर है जिससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये आपका जो है एक आंसर हो गया, ये पहला आंसर है कि मतलब फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इस पूरे में, मतलब इस नंबर में फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इस नंबर को perfect square बनाने के लिए।
अब यहाँ पर हम जब मल्टीप्लाई कर लेंगे टू एट एट जीरो में यदि फाइव से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये बन जाएगा two into two into two into two into two into three into three into, यहाँ पे हो जाएगा फाइव इंटू फाइव। अब पेयर बन गया यहाँ पर, देखिए एक पेयर, दो पेयर, तीन, चार, यहाँ पाँच, सबका पेयर बन गया है। सबका पेयर बन गया यदि, तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि इसका लिख सकते हैं स्क्वायर के फॉर्म में। तो इसमें से एक ले लीजिए टू, इसमें से एक टू ले लीजिए, इसमें से टू एक ले लीजिए, फिर यहाँ से एक थ्री ले लीजिए और यहाँ से एक फाइव ले लीजिए और इसका स्क्वायर कर दीजिए, क्योंकि यही नंबर बनेगा जो भी होगा। यहाँ मल्टीप्लाई कर लीजिए, टू टू जा फोर एंड फोर टू जा एट एंड एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर फाइव जा ट्वेंटी फोर फाइव जा, जो भी आएगा उसका स्क्वायर बनेगा यहाँ पर। मतलब कि मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फाइव फोर या ट्वेंटी का zero, two carry over, five four five four जा ten and two twelve, one hundred twenty का क्या होगा, स्क्वायर होगा। मतलब कि इसका फोर्थ का जो आंसर होगा वो आएगा वन ट्वेंटी का स्क्वायर। ओके, तो मतलब कि एक्चुअली हम लिख सकते हैं हेंस ये जो नया नंबर बनेगा ये मल्टीप्लाई करने पे क्या बनेगा, नया नंबर बनेगा। Hence the new number formed, hence the new number formed is the square of, is the square of, ये जो नया नंबर बना है क्या है, स्क्वायर है 120 का, 120। तो this is your second answer. Okay, चलिए अब करते हैं यहाँ पर इरेज इसको और आते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट पर। ओके, तो हमारे पास है नेक्स्ट पार्ट इसका 4056, फिफ्थ पार्ट 4056। तो इसको हम करेंगे 8 से पहले पहले, क्योंकि ये भी बड़ा नंबर है और इसीलिए इसको थोड़ा सा छोटा करने के लिए हमें 8 से पहले पहले डिवाइड करना चाहिए। तो 8 5 जा 40 हो जाएगा, फिर अब नहीं जा पाएगा 56 में, 0 बढ़ाएंगे और 8 7 जा 56 होता है। अब यहाँ देखिए 5 7 को ऐड करेंगे मिलेगा 12, मतलब 3 से कट जाएगा, तो हम इसको थ्री से कटा लेते हैं, थ्री वन जा थ्री, टू जा ट्वेंटी हो गया, थ्री सिक्स जा एटीन और ट्वेंटी सेवन, थ्री नाइन जा twenty seven. One sixty nine जो है थर्टीन से कैंसिल आउट हो जाता है, थर्टीन थर्टीन जा हो जाएगा और यहाँ पर मिल जाएगा आपको थर्टीन हो थर्टीन, मीन्स सो मिल गया हमें four zero five six is equal to, देखिए हम यहाँ पर फैक्टराइज कर लेते हैं, तो एट को लिख लेंगे two into two into two और यहाँ थ्री को एक ही बार लिखेंगे इंटू थर्टीन को दो बार यहाँ पर, तो ये मिल गया पेयर, देखिए दो का मिल गया यहाँ पर, लेकिन इस दो का और इस थ्री का नहीं मिला पेयर, और यहाँ पर मिल गया थर्टीन का। तो ये जो दो, टू और थ्री का जो नहीं मिला है पेयर, इसी नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब जाकर के ये बनेगा क्या, perfect square. मीन्स सिक्स आपका एक आंसर हो गया, six is the first answer, क्योंकि टू थ्री जा सिक्स आएगा और सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे बोथ साइड्स में। मल्टीप्लाई करने पे क्या मिलेगा, four zero five six into six. जब सिक्स मल्टीप्लाई करेंगे इसमें तो ये बनेगा न्यू नंबर। ये जो न्यू नंबर बनेगा वो बराबर होगा टू इंटू टू इंटू, यहाँ पे देखिए टू का पेयर बन जाएगा टू से, फिर थ्री का भी पेयर बन जाएगा थ्री से, तभी तो ये बनेगा perfect square. और यहाँ पे हो जाएगा थर्टीन का थर्टीन। अब ये देखिए पेयर बन चुका है, यहाँ बन गया, यहाँ बन गया, यहाँ बन गया, यह भी बन गया। मतलब कि हम अब यहाँ पर लिख सकते हैं कि जो भी ये नंबर होगी न्यू नंबर व्हाट एवर, हम मल्टीप्लाई नहीं करना चाहते क्योंकि इसका आंसर नहीं आएगा, जो भी हमें यहाँ पर निकालना है। तो एक यहाँ पे इस पेयर से आप टू ले लीजिए और यहाँ से ले लीजिए टू और इससे ले लीजिए एक पेयर, एक ले लीजिए थ्री और यहाँ से ले लीजिए थर्टीन। इसी का हम क्या करेंगे, स्क्वायर कर लेंगे। ये जो बनेगा वही होगा स्क्वायर नंबर। तो यहाँ का टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थर्टीन जा ट्वेल्व में थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे, ये जो आएगा वही आएगा square, means one hundred fifty six का आएगा स्क्वायर। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि hence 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 the new number, hence the new number, new number कौन सा है, यही है, मल्टीप्लाई करने पे मिलेगा new number. Hence the new number is the square of, is the square of one hundred fifty six. ये आपका आंसर हो गया, ये आपका सेकंड आंसर है। तो ऐसे ही हम आगे बढ़ेंगे और आप करेंगे अब सिक्स पार्ट। तो इसको कर देते हैं इरेज। वीडियो को पॉज करके जो है आप इसको लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, नहीं तो सॉल्यूशन ही देख सकते हैं आप, सॉल्यूशन कैसे किया जा रहा है आप खुद कर सकते हैं देखने के बाद। चलिए तो अब यहाँ पर करते हैं हम लोग सेवन, सॉरी सिक्स, तो ये हो जाएगा थ्री फोर सिक्स एट। यहाँ पर पहले पहले किससे करेंगे, फोर से पहले करते हैं, फोर से करते हैं तो फोर, फोर एट जा थर्टी टू, थर्टी टू बचा टू ट्वेंटी सिक्स हो गया। ट्वेंटी सिक्स में ले जाएंगे तो क्या बचेगा, फोर थ्री जा फोर एट जा सॉरी फोर सिक्स जा फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर और टू बचा ट्वेंटी एट हो गया, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट। अब यहाँ पर ले जाएंगे तो इसको देखिए सेवन ये फोर से अपने कट पाएगा। अब यहाँ पर देखना होगा कि इसको सम करने पर क्या मिल रहा है, तो एट सिक्स यहाँ पे करेंगे तो ये एक्चुअली थ्री से कट जाएगा, थ्री क्या नाइन से कट जाएगा एक्चुअली, नहीं थ्री से कटेगा एक्चुअली, थ्री से कटाइए यहाँ पर, तो थ्री टू जा सिक्स, टू ट्वेंटी सिक्स हो गया, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, टू कैरी ओवर और यहाँ ट्वेंटी सेवन हो गया, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, मतलब कि ये टू एटी नाइन आ गया। टू एटी नाइन जो है हम जानते हैं कि सेवनटीन का स्क्वायर है, तो अब इसको हम लिख सकते हैं, सो हमें मिल गया क्या, three thousand four hundred sixty eight जो नंबर है उसका फैक्टराइजेशन हो गया ये टू इंटू टू, फोर को लिख सकते हैं two into two into three का लिखेंगे थ्री ही, इंटू सेवनटीन को लिखेंगे ऐसे सेवनटीन इंटू सेवनटीन, ठीक है। यहाँ पेयर बन गया टू का और सेवनटीन का, लेकिन थ्री का पेयर नहीं बना, तो यही थ्री वो नंबर है जिससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा three thousand four hundred sixty eight में ताकि ये perfect square बन जाए। तो ये थ्री जो है पहला आपका आंसर है, क्योंकि यहाँ बोला ही है कि by what number should each of the following numbers be multiplied, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा थ्री से। चलिए मल्टीप्लाई कर लेते हैं अब। तो ये थ्री फोर सिक्स एट में यदि हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा आपका टू इंटू टू इंटू, इधर भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा थ्री से, तो ये थ्री का पेयर बन जाएगा यहाँ पर, और सेवनटीन इंटू सेवनटीन, देखिए यहाँ पर ये पेयर बना, ये पेयर बन गया, बन गया यहाँ पर। तो इसको लिख लेंगे perfect square फॉर्म में, तो लिखेंगे हम टू इंटू, इसका एक टू ले लीजिए, इसका थ्री ले लीजिए और इसका एक सेवनटीन ले लीजिए, इसका स्क्वायर कर लीजिए, यही बनेगा square number. तो मिलेगा थ्री टू जा सिक्स, और सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे सेवनटीन में तो सिक्स सेवन जा फोर्टी टू का टू, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू का टू फोर करेगा, एंड सिक्स वन जा सिक्स एंड फोर टेन, मीन्स, uh, ये आ गया वन हंड्रेड टू का होल स्क्वायर। मीन्स जो न्यू नंबर मल्टीप्लाई करने में बनेगा वह वन हंड्रेड टू का होल स्क्वायर होगा। तो यहाँ ले सकते हैं कि hence the new number, hence the new number is the square of, square of one hundred two, और यही आपका सेकंड आंसर है वन हंड्रेड टू। ओके, तो, अ, ये हो गया आपका फिफ्थ वन। सेवेंथ लास्ट वन करना है, चलिए तो इसको इरेज कर लेते हैं। Okay, now the last one, seventh. यहाँ पर क्वेश्चन है आपका सेवन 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 सिक्स। यहाँ पर डिवाइड करेंगे किससे पहले, देखिए सेवेंटी सिक्स है तो ये पता है कि टू से कट जाएगा, तो पहले हम टू से कटा लेते हैं और फिर हम देखेंगे कि किससे कटेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक्चुअली देखिए, यहाँ पर यदि आप इन तीनों को डिवाइड करते हैं ना सेवन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स को एट से, तो ये कट जाएगा एट से। क्यों? क्योंकि एट नाइन जा होता है सेवेंटी टू और फिफ्टी सिक्स बचेगा और एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स होता है, मतलब कट जाएगा बिल्कुल ही ये। तो इसका मतलब कि ये पूरा जो नंबर है, मतलब फर्स्ट थ्री डिजिट से यदि कट जा रहे हैं तो इसका मतलब पूरा नंबर जो है एट से कट जाएगा। तो एट से हम कटा लेते हैं पहले, तो एट से यदि कटाएंगे तो एट नाइन जा, एट नाइन जा क्या हो जाएगा सेवेंटी टू, सेवेंटी टू हुआ तो क्या बचा यहाँ पर, सेवेंटी टू होगा तो यहाँ बचेगा फाइव, फिर फाइव और सेवन मिलकर क्या हो जाएगा फिफ्टी सेवन हो जाएगा। तो फा-, फा-, अम, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, फिर वन बचा सिक्सटीन हो गया, एट टू जा सिक्सटीन, ठीक है। अब यहाँ पे हम ले जा सकते हैं फोर से, ठीक है। तो फोर टू जा, फोर टू जा एट, वन बचा सेवनटीन हो गया, फोर फोर जा सिक्सटीन और वन हो गया ट्वेल्व, और फोर थ्री जा ट्वेल्व, इतना आ गया। अब ये जो है टू फोर्टी थ्री जो है नाइन से कट जाएगा, क्योंकि फोर और टू यहाँ ऐड करने में क्या मिलेगा, नाइन मिलेगा। Four two eight, sorry four two six और थ्री नाइन हो गया, तो नाइन से इसे कटा लेते हैं। तो नाइन से ले जाएंगे तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन होता है, नाइन टू जा एटीन बार जाएगा, एटीन होगा तो सिक्स बजेगा सिक्सटी थ्री हो जाएगा, और नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री होता है। अब यहाँ से नाइन से ले जाइए, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, थ्री वन जा थ्री, मतलब अब यहाँ पर हमने ये फैक्टराइज कर लिया है सेवन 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 सिक्स को, और इसका जो फैक्टराइजेशन मिला है वो मिला है ये, देखिए two into two into two, ये एट को लिखेंगे तो टू इंटू टू लिखेंगे, इंटू फोर को लिखेंगे तो टू इंटू टू लिखेंगे, और यहाँ पे नाइन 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 तीन बार दो बार है तो ये, ये हो जाएगा three into three into three into three, फिर एक थ्री बचा हुआ है यहाँ पर तो इसको भी लिख लेंगे। तो यहाँ पर हमने लिख लिया है पूरा कंप्लीट। तो यहाँ पर देखिए क्या बना पेयर, यहाँ पे ये बना एक पेयर, यहाँ बना, यहाँ, यहाँ टू का नहीं बना है, थ्री का बन गया और थ्री का बन गया और ये भी थ्री का नहीं बना, मतलब कि इसमें सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पर जब हम सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तब जाकर के perfect square बनेगा। तो मतलब कि यहाँ पर सिक्स जो है एक आंसर हो गया। पूछा है ना कि भाई what number should each of the five numbers be multiplied to get a perfect square in each case. तो यहाँ पर इस केस में आपको टू का पेयर बनाना पड़ेगा और थ्री का भी पेयर बनाना पड़ेगा, इसका मतलब कि सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इसका मतलब कि ये सिक्स एक आंसर है आपका। सेवन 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 सिक्स में यदि हम सिक्स मल्टीप्लाई करेंगे तो अब ये क्या हो जाएगा देखते हैं। तो two into two into two into two और यहाँ पे देखिए पेयर बन जाएगा अब यहाँ पे, और ये थ्री थ्री तो पेयर था ही, और ये थ्री इंटू थ्री था ही, इंटू ये थ्री का पेयर बन जाएगा। अब ये जो पेयर बन चुका है सबका पेयर का एक एक नंबर लेकर के स्क्वायर कर लीजिए, मीन्स वन टू थ्री दो बार रहेगा टू और ये तीन बार तीन रहेगा, मतलब कि three into three into three, और इसी का हम क्या करेंगे स्क्वायर कर लेंगे, मिलेगा हमें टू टू जा फोर टू जा एट और थ्री जा नाइन थ्री जा twenty seven, twenty seven eight जा कितना होता है, ये होता है टू हंड्रेड सिक्सटीन का स्क्वायर। मतलब कि ये जो न्यू नंबर बनेगा मल्टीप्लाई करने के बाद वह टू हंड्रेड सिक्सटीन का perfect square होगा, मतलब टू हंड्रेड सिक्सटीन का स्क्वायर होगा। और यही पूछा है कि न्यू नंबर का कौन सा नंबर का स्क्वायर होगा, तो टू हंड्रेड सिक्सटीन का। तो ये आपका आंसर हो जाएगा एक और, मीन्स ये दो आंसर होंगे आपके इस ऑप्शन में।
तो इस वीडियो में इतना ही। तो यदि आपको अच्छा लगा सोल्यूशन तो लाइक कर दीजिए, तो शेयर करिए, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए है। Thank you so much, bye.